एक अपने कहावत है या कॉमन मानना है पाश्चात्य देशों में और अपने यहाँ भी समझो कि बोला वो वो फलाना जो है वो मर गया और मैं उसको आई LOVE YOU नहीं कह पाया। पहली बात तो यह है कि मुझे ये LOVE YOU सब शब्द जो है ना वो समझ ही नहीं आता। सारी दुनिया देख ली मैंने, यूं समझो बहुत सारी जगह देख ली, पर ये LOVE YOU शब्द जो है ना मुझे आज तक समझ नहीं आया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो है मैं तुम्हारे लिए बहुत अच्छे फूल लेके आऊँगा जो है वैलेंटाइन डे पे अगर जो है बीबी है तो, या मदर्स डे पे मदर है तो, फादर्स डे पे फादर है तो, कि मैं बड़ी सी हीरे की अंगूठी लेके आऊँगा, या आपको जो है ये LOVE YOU है क्या कि मैं अपना जो है सूरज चांद सितारे जो है तोड़ के ला सकता हूं तुम्हारे लिए, है क्या? मुझे वो जोक याद आता है, जोक नहीं, मुझे वो बात याद आती है कि एक आदमी ने एक बीबी से कहा कि ओ आई LOVE YOU, मैं तुम्हारे लिए सूरज चांद सितारे तोड़ के ला सकता हूँ और कल शाम को घर जल्दी आ जाऊंगा अगर बरसात नहीं आ रही तो। वो LOVE YOU है। या वो LOVE YOU है कि जो अपन बच्चियां अपने माँ बाप को बोलती हैं और फिर जब बूढ़े हो जाते हैं थोड़े बोले वो ऑफिस से फोन करती है, अरे वो बच्चे की जो है पॉटी साफ किया नहीं की, उसको जो है माँ बाप को नौकर के जैसे घर में रखते हैं, वो LOVE YOU है। हाँ, माँ बाप को जरूर पसंद आता होगा बच्चे का ध्यान रखना, पर पोते पोती दोते दोती का जो है ध्यान रखना, पर उन बच्चों की तरफ से जो उन्होंने आई LOVE YOU बोला था वो इस चीज़ के लिए बोला था कि तैयार कर रहे थे कि जो है मुर्गा मोटा हो जाए तो काट ले। या LOVE YOU वो है कि जो है बचपन में बोलता है माँ बाप को I love you I love you, और जो है जब वो बूढ़े हो गए तो जो है अपनी पार्टी चल रही है उसमें किटी पार्टी में आ नहीं जाए तो उनको कहीं पीछे वाले कमरे में जो है बंद कर रखा हो। तो ये LOVE YOU है क्या? मुझे समझ नहीं आता। बोलता बहुत सुना लोगों को, सब बोलता है love you I love you I love you. वो मियाँ बीवी बोलते I love you I love you, बीवी बोलती है अच्छा मुझे पैसा आधा दे दो, मियाँ बोलता मेरे वकील से बात करो। ये LOVE YOU है।
LOVE YOU से ज्यादा जरूरी मैं एक चीज मानता हूं जो कि अपने को दूसरे इंसान से बोल देनी चाहिए मरने से पहले, उसके मरने से पहले या अपने मरने से पहले। वो बहुत जरूरी है क्योंकि उसका वास्तव में कोई मायना है। क्या चीज है वो? देखो, अपन जो है भगवान में विश्वास करते हो चाहे नहीं करते हो, जैसा भी है, पर कहीं तो अपना बैलेंस होगा ना कि अपने अच्छे और बुरे काम होगा, इस दुनिया में होगा, अगली दुनिया में होगा। तो वो बैलेंस जब होगा तो अपने अच्छे काम, एक तो अपन अच्छे काम करके अच्छे काम कर सकते हैं, और दूसरा अपन दूसरों के बुरे काम को उनको माफ करके अच्छे काम कर सकते हैं। कहने का मतलब ये कि सपोज है आपके कोई रिश्ते वाले हैं, दोस्त हैं, वो मर गए और आप उनको ये नहीं बोल पाए कि आई LOVE YOU. हाँ, थोड़ा फर्क पड़ेगा, उनको अच्छा लगता है अगर आपने बोला तो। पर उसके अलावा उस ज्यादा जरूरी चीज है कि अगर आपने उनको बोल दिया होता, जिस बात पे आपकी उनसे लड़ाई हुई थी, जो भी था, अक्सर ये तभी होता ना जब लोग लड़ते हैं और फिर आपस में बात नहीं करते और फिर आई LOVE YOU नहीं बोलते 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल। तो आई LOVE YOU के बदले अगर आपने बहुत पहले ये बोल दिया था आई FORGIVE YOU, कि तुमने जो मेरे लिए गलती की वो तुम्हें माफ करता हूं, तो उनको भी शांति से मरना होता कि जो मैंने गलती की अब मुझे उसका बोझ लेके नहीं जीना पड़ रहा। और उनसे ज्यादा फायदा आपको होता कि आपको कभी जिंदगी में ये नहीं विचार करते रहना पड़ता कि ओ मेरे और उनके खराब संबंध थे उस टाइम में वो चले गए या चली गई या जो भी है। हाँ, LOVE YOU तो जो है एक यूं समझो FORGIVE YOU के बाद LOVE YOU आता है। आपने यूं ही LOVE YOU बोल दिया, कोई से लड़ाई है तो वो सच्चा नहीं होगा, क्योंकि उसमें वास्तव में मन की भावना नहीं होगी, सिर्फ मुंह की बात होगी। पहले आपको जिस चीज से द्वेष, लड़ाई, गुस्सा, दुर्भावना पैदा हुई है, उस चीज को रास्ते में से हटाना पड़ेगा। उसके बाद LOVE YOU बोलो नहीं बोलो वो आपकी बात है। मैंने आपको बताया मुझे LOVE YOU समझ नहीं आता शब्दों से बोला हुआ, काम से दिखा सकते हो आप, उनको आदर करके, उनको प्यार से ध्यान से रख के, वो बात दूसरी है। पर स-, मैं ये कहता हूं आप किसी को LOVE YOU बोलो चाहे नहीं बोलो, FORGIVE YOU जरूर बोल दो। और FORGIVE YOU ये नहीं कि जैसे कोई बहुत बड़े जो है भगवान बोल रहे हैं, राजा हरिश्चंद्र बोल रहे हैं आई FORGIVE YOU, नहीं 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 नहीं, वो FORGIVE YOU नहीं हुआ, वो तो फिर आपने अपनी जो है दादागिरी दिखा दी। FORGIVE YOU शांति से, विनम्रता से, मुंह से बोलना जरूरी नहीं है, मन में बोल दिया, आदमी को पता पड़ जाता है। ये नहीं कि लाउड स्पीकर लेके चढ़े और बोले ओ मैं शर्मा जी को माफ करता हूं, नहीं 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 नहीं, उससे तो आपने और बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी। आपको तो मन में ये करना है कि जो भी दुर्घटना दुर्भावना हुई, नीति का निदान था, उनकी भी गलती थी, मेरी भी गलती रही होगी। अब बैठ के आप डिसाइड करोगे, हो सकता है एक की गलती ज्यादा निकल जाए, एक की कम निकल जाए, हो सकता है सिर्फ एक ही जने की गलती हो, पर फिर भी माफी देना जो है ना वो बहुत बड़े लोगों का रोल है, बहुत उसमें ताकत चाहिए माफी देने के लिए। तो आप कोई भी इंसान जिससे आपकी दुर्भावना है उसको मन में बोल दो आई FORGIVE YOU, और जो हमारी FORGIVE YOU प्रेयर है उसके सामने मन में पढ़ दो और फिर उससे खुशी से मिल लो। वो समझ जाएगा कि जरूर इस आदमी ने मन में कुछ सोच के मुझे माफ कर दिया है, तो अब मैं ऐसा नहीं करूं। उसको खुद ही गिलानी होगी इतनी, वो खुद ही आपके आके जो है माफी मांग लेगा। ऐसा नहीं पाँव में पड़ के माफी मांगेगा, पर मन में माफी मांग लेगा, वही काफी है। ये जमीन में पड़ना हो, ये तो सब ढोंसले हैं, सब नकली है। पाँव में पड़ के जो है वो बाद में खड़ा होकर थप्पड़ मारे, गालियां दे, तो क्या फायदा है वो पाँव पड़ने का। तो जो मन की कम्युनिकेशन हो गई ना, वो ए, इन सारे ढकोसलों से ज्यादा है। मैं नहीं विश्वास करता कि जो है आदमी पाँव ही छुए या यही करे या माफी मांग ले या कुछ, नहीं नहीं नहीं, जो मन ने कह दिया ना वो ज्यादा जरूरी है। इसका मतलब ये नहीं कि आप बाकी काम नहीं करो। अगर मेरे पाँव छूने से आपके दिल को खुशी मिलती है, मैं आपके पाँव दिन में दस बार छू लूंगा, मेरा क्या गया। आपके मुंह से जब मैं पाँव छूंगा एक आशीर्वाद मिलेगा मुझे। अब बोलोगे सुखी रहे, खुश रहे, आयुष्मान भव, जो भी है, तो मेरा तो उसमें कुछ लॉस है ही नहीं। और कमर की एक्सरसाइज और हो जाएगी कि जो है बैक पेन नहीं होगा, पीठ में दर्द नहीं होगा उम्र के साथ। तो ये बात है। तो FORGIVE YOU बोलना LOVE YOU बोलने से ज्यादा जरूरी है आदमी इंसान मरे उससे पहले, क्योंकि अपन अपने चारों तरफ इतने लोगों से दुश्मनी कर लेते हैं इस जिंदगी के टाइम में कि ट्वेंटी परसेंट लोग अपने चारों तरफ है ना, वो तो दुश्मन होते ही हैं अपने। तो उनको FORGIVE YOU बोल के अपने दोस्ती के सर्कल में लाओ एक दिन बैठ के सबको नहीं कर सकते, उसके लिए आपको मन को मजबूत करना पड़ेगा, धीरे धीरे चलना पड़ेगा। छोटे लोगों से जैसे छोटी तकलीफ है, यानी कि जिन लोगों से, उनसे शुरू करो, फिर जिन लोगों से बड़ी तकलीफ है उन तक पहुंचो, तो सब धीरे धीरे आपके सर्कल में आ जाएंगे। आपका तो एनरिचमेंट है कि आपका सर्कल इतना बड़ा हो जाएगा। और मैंने एक बार पहले एक बात बताई कि जैसे माँ बाप देख रहे होते हैं बच्चों में कि कौन बच्चा दूसरे बच्चों की मदद कर रहा है, कौन बच्चा दूसरे बच्चों को परेशान कर रहा है, जब माँ बाप देख सकते हैं तो ऊपर बैठ के भगवान तो देख ही सकता है। और भगवान देखेगा ये इतना अच्छा मेरा बच्चा है जो सबको माफ़ कर रहा है, सबको गले लगा रहा है, सबसे हिल मिल के रह रहा है, तो भगवान खुद ही उसको बहुत एक्स्ट्रा जो है आशीर्वाद देगा, तो उस आदमी की तो जीत ही जीत है। तो आज से अपने को ये प्रण करना और ये सोचना कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपन कैसे FORGIVE करें, रोज एक जने को FORGIVE करें तो अपने तो जो है सारे जिन लोगों से दुश्मनी खत्म हो जाएगी। करते हैं, आज ही से कोशिश करते हैं। पहला आदमी जिसको आप माफ़ करो वो आज आप डिसाइड कर लो किसको माफ़ करना, शाम तक कर देना। जय श्री कृष्ण।